नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PKGURUJee में। आज के इस वीडियो में हम विज्ञान से संबंधित कुछ प्रश्नों का यहाँ डिस्कस करेंगे। तो जिन प्रश्नों की हम यहाँ बात करेंगे चलिए उनको देख लेते हैं। तो इसमें जो हमारा सबसे पहला प्रश्न है कि प्रकाश सीधी रेखा में चलता प्रतीत होता है क्योंकि? ऑप्शन ए यह छोटे कणों से बना होता है, ऑप्शन बी प्रकाश का वेग बहुत अधिक है, ऑप्शन सी प्रकाश का तरंगदैर्ध्य बहुत छोटा है और ऑप्शन डी प्रकाश अपने चारों ओर से परावर्तित होता है। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी, यानी जो प्रकाश का तरंग दैर्ध्य है यह बहुत ही छोटा होता है, जिस कारण वह सीधी रेखा में चलता हुआ प्रतीत होता है। आगे बढ़ेंगे कि प्रकाश का जो तरंग दैर्ध्य है यह बहुत ही छोटा होता है तथा उसका विवर्तन भी बहुत छोटा होता है, इसलिए जो हमारी आंखें नहीं देख सकती, इसलिए जो प्रकाश होता है हमें एक सीधी रेखा में चलता हुआ प्रतीत होता है। आगे बढ़ेंगे कि सूर्य के प्रकाश को धरती की सतह पर पहुंचने में लगने वाला समय है लगभग, ठीक है, तो सूर्य का जो प्रकाश है धरती तक कितने समय में आ पाता है ये हमें बताना है। Option A 4.2 second, option B 4.8 second, option C 8.5 minute और ऑप्शन डी 3.6 घंटे। तो इसका जो सही आंसर है वह है 8.5 मिनट, यानी जो सूर्य का प्रकाश है यह पृथ्वी तक पहुंचने में लगभग 8.5 मिनट का समय लेता है। आगे बढ़ेंगे कि प्रकाश तरंगों के वायु से कांच में जाने पर जो चर प्रभावित होते हैं वे हैं, ठीक है, तो प्रकाश की तरंगें हैं, अगर वायु से कांच में जा रही हैं तो उनके कौन से चर प्रभावित होंगे ये हमें बताना है। ऑप्शन ए तरंग दैर्ध्य, आवृत्ति और वेग, ऑप्शन बी आवृत्ति और वेग, ऑप्शन सी तरंग दैर्ध्य और आवृत्ति और ऑप्शन डी है तरंग दैर्ध्य और वेग। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वो है तरंग दैर्ध्य और वेग। अगर कोई भी प्रकाश तरंग है वायु से कांच में जा रही है तो उसका तरंग दैर्ध्य और वेग प्रभावित होगा। आगे बढ़ेंगे कि जब कोई प्रकाश तरंग वायु से कांच में या एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो प्रकाश की आवृत्ति वही रहती है, लेकिन उसका जो तरंग दैर्ध्य और वेग बदल जाता है। आगे बढ़ेंगे कि निम्नांकित ऊर्जा रूपांतरणों में से किसके द्वारा प्रकाश संश्लेषण की क्रिया संपादित होती है? ऑप्शन ए प्रकाश से रासायनिक ऊर्जा, ऑप्शन बी प्रकाश से ताप ऊर्जा, ऑप्शन सी प्रकाश से जैव रासायनिक ऊर्जा और ऑप्शन डी प्रकाश से गतिज ऊर्जा। तो इसका जो सही आंसर है वह है प्रकाश से रासायनिक ऊर्जा। अगर प्रकाश संश्लेषण की क्रिया संपादित हो रही है तो प्रकाश से क्या बनेगा? रासायनिक ऊर्जा निर्मित होगी। आगे बढ़ेंगे कि प्रकाश संश्लेषण एकमात्र ऐसी जैविक क्रिया है जिसमें अत्यधिक मात्रा में सूर्य के प्रकाश की ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदला जा सकता है। आगे बढ़ेंगे कि प्रकाश, सजावट तथा विज्ञापन के लिए विसर्जन नलिकाओं में प्रयुक्त होने वाली गैस कौन सी है? ठीक है, प्रकाश के लिए, सजावट के लिए और विज्ञापन के लिए जो भी विसर्जन नलिकाएं प्रयुक्त होती हैं उसमें कौन सी गैस प्रयुक्त होती है, ये हमें बताना है। Option A carbon dioxide, option B ammonia, option C sulphur dioxide और ऑप्शन डी नियोन। तो इसका जो सही आंसर है वह है नियोन, यानी नियोन गैस जो विसर्जन नलिकाएं होती हैं उसमें प्रयुक्त होती है नियोन गैस। आगे बढ़ेंगे कि साबुन के पतले झाग में चमकदार रंगों का बनना किस परिघटना का परिमाण है? ठीक है, किस घटना परिघटना का परिणाम है, ये हमें बताना है कि साबुन के जो पतले झाग होते हैं वो चमकते हैं, चमकदार रंग के दिखाई देते हैं, तो वो किस कारण से दिखाई देते हैं ये हमें बताना है। ऑप्शन ए है बहुलित परावर्तन और व्यतिकरण, ऑप्शन बी है बहुलित अपवर्तन और परिक्षेपण, और ऑप्शन सी है विवर्तन और परिक्षेपण, और ऑप्शन डी है ध्रुवण और व्यतिकरण। तो इसका जो सही आंसर है वह है बहुलित परावर्तन और व्यतिकरण, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका सही है। आगे बढ़ेंगे कि साबुन के पतले झाग में चमकदार रंगों का बनना बहुलित परावर्तन और व्यतिकरण का परिणाम है। जब किसी पारदर्शक पतली परत यानी कि पानी की सतह पर तेल की पतली या साबुन के घोल के बुलबुले पर श्वेत प्रकाश आपतित किया जाता है तो परत के दोनों पृष्ठों से परावर्तित तथा अपवर्तित प्रकाश किरणों में व्यतिकरण होता है। इस परिघटना के परिणामतः वह परत चमकदार दिखाई पड़ती है। ठीक है, आगे पढ़ेंगे कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है जब प्रकाश जाता है। ठीक है, हमें ये बताना है कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन कब होता है, जब प्रकाश किस से किस में जाता है। ऑप्शन ए हीरे से कांच में, ऑप्शन बी जल से कांच में, ऑप्शन सी वायु से जल में और ऑप्शन डी वायु से कांच में। तो इसका जो सही आंसर है वह हीरे से कांच में। ठीक है, तो जो पूर्ण आंतरिक परावर्तन कब होता है, जब जो प्रकाश है वह हीरे से कांच में जाता है। ठीक है, तो जब प्रकाश की किरण किसी सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करती है तो आपतन कोण के क्रांतिक कोण से अधिक हो जाने पर अपवर्तित किरण सघन माध्यम में वापस लौट आती है, जिसे पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहते हैं।
आगे बढ़ेंगे कि प्रकाश तरंगें किस प्रकार की तरंगें होती हैं। ठीक है, हमें बताना है कि जो प्रकाश तरंगें हैं वह किस प्रकार की तरंगें होती हैं। ऑप्शन ए अनुप्रस्थ तरंग, ऑप्शन बी अनुदैर्ध्य तरंग, ऑप्शन सी ए एवं बी दोनों और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि जो प्रकाश की तरंगें हैं वह अनुप्रस्थ तरंगें होती हैं। ठीक है, तो तरंग तरंग वह विक्षोभ है जो ऊर्जा को एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित करता है, वो तरंग कहलाता है। ठीक है, और तरंग होती है दो प्रकार की, अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य। अब अनुप्रस्थ तरंग कौन होती है? तो वह तरंग जिसके कणों की गति ऊर्जा की गति के संचरण की दिशा के लंबवत होती है, जैसे प्रकाश तरंग। और अनुदैर्ध्य होती है वह तरंग जिसमें कणों की गति ऊर्जा की गति के संचरण की दिशा के समानांतर होती है, जैसे कि ध्वनि तरंगें। ठीक है, तो ध्वनि तरंगें हैं अनुदैर्ध्य तरंग और प्रकाश तरंगें हैं अनुप्रस्थ तरंग। Thank you दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।